हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? आपका स्वागत है Desi Chhori Vlogs पे। मैंने अच्छी मार दी है। आप कैसे हो बताना मुझे कमेंट में। अगर आप चैनल पे नए हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना। बता आप कैसे हो? बाय बाय और बेल आइकन को ज़रूर दबाना अगर सब्सक्राइब कर लो तो। हैं हैं।
तो आज जो है ना बहुत अच्छी खासी धूप निकली थी यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स जनवरी को। आपके वहाँ कैसी निकली थी मुझे कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताना। तो आज ना इसका नहलाना धुलाना करके और ये देखो अभी धूप में से ही आए हैं और थोड़ी देर आज इसका कैप भी उतार दिया था क्योंकि सर पे भी धूप लगना ज़रूरी है। बहुत दिन से धूप निकली ही नहीं थी बिल्कुल भी। तो आज इसको कंबल में करके लपेट के और बाहर धूप में लिटाया हुआ था खाट बिछा के। और ये भी पूरे मज़े लेता है बाहर धूप में, है ना, इसको बहुत अच्छा लगता है बहुत ज़्यादा। मतलब अंदर इतना नहीं खेलता ये, बाहर तो ये खूब देर खेल लेता है, मतलब धूप में लेटा लेटा। हाँ लेकिन पास में कोई ज़रूर लेटा होना चाहिए, वरना आसपास में नज़रें उठा उठा के देखता रहता है। और अंदर जैसे ही मैं इसको लेके आई ना, लेके आके मैंने लिटाया कि निश्चय इसके पास बैठना, मैं अभी आती हूँ। तो निश्चय ने देखो इसकी आवाज़ निकाल निकाल के जैसे तो छोटा बेबी बोल रहा है और आपका वीडियो बनाना शुरू कर दिया। वीडियो में आप लोगों का वेलकम कर दिया। तो आज का जो वेलकम था वो भी आपका कुछ अलग ही तरीके से हुआ है। और मम्मी ने जो सामान भेजा था ना उस दिन, उसके साथ ना मम्मी कह रही थी कि निश्चय के लिए ये थोड़ा सा मैंने गाजर पाक भेजा था, थोड़ा ही था तो इसलिए ज़्यादा तो नहीं भेज पाई थी। तो निश्चय को जो है पसंद नहीं आया, पता नहीं निश्चय ने खाया ही नहीं, क्योंकि निश्चय का ऐसा होता है कोई खाए तो खाए, कोई चीज़ ना खाए तो फिर वो बिल्कुल ही नहीं खाता है। तो फिर बस ये शाम को खाने के बाद निश्चय के पापा के लिए मैंने गर्म किया था, तो आप भी थोड़ा सा टेस्ट कर लो इसी में से। वैसे तो पता है मैं हमेशा ही आप लोगों के साथ जो भी ख़रीदती हूँ या जो भी ऑनलाइन मंगाती हूँ या जो भी अपनी लोकल मार्केट से, मतलब कहीं से भी जो भी मैं लेके आती हूँ नई चीज़ या मुझे घर से मिलती है मेरे से, तो मैं ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करती ही करती हूँ। तो आज भी कुछ इसी तरीके का सामान ना मैं आपको दिखाऊंगी। ये सारा सामान ना किचन से रिलेटेड रहने वाला है। किचन ऑर्गेनाइज़र आप इनको बोल सकते हो। इनसे ना मतलब अपने किचन को थोड़ा सा ऑर्गेनाइज करके हम रख सकते हैं। और लेडीज़ की आदत ही ऐसी होती है कि और कहीं घर का कोना चाहे इतना सा छूट क्यों ना जाए, लेकिन किचन जो है ना वो बिल्कुल बढ़िया सेट होनी चाहिए, वरना हमारा मन ही नहीं लगता घर में, है ना। Hello everyone, very very good evening, कैसे हो आप सब। तो आज के वीडियो में है ना मैं आपको कुछ दिखाने वाली हूँ। सबसे पहले शुरुआत में यहीं पे रखा था तो मुझे याद आ गया कि वीडियो इसी से स्टार्ट कर लेते हैं। ये देखो, ये मैंने एक ना किचन प्रोडक्ट है ये, आ, कुछ लोग जो है देख के समझ भी गए होंगे, इस तरीके का है। साइड में पिक लगा दूंगी क्लियर करने के लिए आपको कि ये किस यूज में आपके आने वाला है, तो इसको आप यूज कर सकते हो।
मतलब जो डबल सिंक जिसके घर में लगा हुआ है ना, मेरे दिमाग में बिल्कुल भी ये नहीं रहा कि ये सिंगल सिंक पे काम नहीं आने वाला, और क्योंकि मेरे पास तो एक ही सिंक है, वरना मैं आपको लगा के भी दिखा देती। जिसके घर में दो सिंक है ना एक साथ तो दूसरे वाले सिंक पे जिसमें आप साफ़ बर्तन रखते हो ना, उसमें इसको ऊपर रख सकते हो इस तरीके से, जैसे कि आप पिक में देख रहे हो, और इसके ऊपर फिर आप बर्तन धो धो के जचा दो तो सारा पानी जो है ना नीचे की तरफ़ टपक जाएगा और मतलब स्टैंड में जब आप बर्तन लगाओगे वापस से या अपने ड्रॉर में बर्तन जब लगाओगे तो उस टाइम उनमें पानी बिल्कुल भी नहीं होगा। बहुत यूजफुल लगा था मुझे ये, इसलिए मैंने मंगाया था।
लेकिन अब आ गया है तो मैं इसे रिटर्न नहीं करूँगी, या तो मैं किसी को मतलब जैसे दे दूँगी, जो भी मेरे नॉन में या फिर जो भी मेरी फ्रेंड में या किसी को भी जिसको मुझे लगेगा कि हाँ उसके यूज़ में आ सकता है, मैं उसे दे दूँगी, क्योंकि मैं रिटर्न नहीं करना चाहती। वैसे हाँ एक बात और, अगर आप इस कोई भी प्रोडक्ट जो है रिटर्न करना चाहते हैं, एक्सचेंज करवाना चाहते हैं, या कोई इशू आ गया आपके प्रोडक्ट में, तो आप उसे रिटर्न एक्सचेंज कर सकते हैं। फाइव डेज़ की इसमें policy दी गई है, तो ये भी टेंशन नहीं है कि हाँ कि कोई प्रोडक्ट ऐसा वैसा आ गया गलती से तो फिर आप रिटर्न करा पाओगे या नहीं, तो आसानी से आपका रिटर्न हो जाएगा। और अगर आप पहली बार शॉपिंग कर रहे हो ना इस ऐप से, तो आपको टेन परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी दिया जाता है। जो प्राइस स्क्रीन पर मेंशन है उसके अलावा आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो यहाँ पे अब मैं आपको ये बॉटल दिखा रही हूँ जो कि जिससे कि मैं पानी भर के रात को और रखती हूँ। और ये पानी जो है ना निश्चय के पापा मॉर्निंग में उठ के पीते हैं, क्योंकि आपको पता है जो तांबे का पानी होता है ना वो पेट के लिए बहुत अच्छा होता है, पेट की कई बीमारियाँ उससे दूर होती हैं। तो उनको जो है ना पेट से रिलेटेड समस्या रहती ही रहती है। तो फिर वो जो है ना उन्होंने मुझे काफ़ी दिन से बोल रखा था। वैसे जग तो मेरे पास पहले से था, लेकिन अभी मुझे एक बॉटल चाहिए थी तांबे की, तो बस यही मैंने ऑर्डर की थी उनके लिए। और अब मैं आपको दिखा रही हूँ ये स्टोरेज बॉक्स जो कि किचन में आपके बहुत बहुत काम आने वाला है। और ये वैसे तो मल्टीपर्पज़ यूज़ हो सकता है, आप इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल के रख सकते हो या अपना कोई और भी सामान इसमें डाल के रख सकते हो, लेकिन मैंने इसको किचन के लिए ही ऑर्डर किया। तो इस तरीके से इसके अलग-अलग ऐसे पार्टीशन बना रखे हैं चार, और इनमें आप अलग-अलग जो है ना इस तरीके की दालें डाल सकते हो। जैसे थोड़ी-थोड़ी जब आपके पास रह जाए ना तो आपको चार डिब्बे घेरने की ज़रूरत नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि हमें डिब्बों की ज़रूरत पड़ जाती है और थोड़ा-थोड़ा सामान कई डिब्बों में पड़ा रहता है, तो इस तरीके के आप एक या दो मतलब बॉक्स ले लो तो आपके सारे थोड़े-थोड़ी जो चीज़ें बची हुई हैं या थोड़ी-थोड़ी, जैसे ये तीन तरह की दालें मेरे पास बची हुई थी तो मैंने ये इसमें फ़िल कर दी हैं और मेरे तीन डिब्बे जो हैं खाली हो गए हैं।
ये रहने वाला है एक बास्केट। ये जो है ना आपके जो शाम के टाइम के या फिर मॉर्निंग नाश्ते के बाद के जितने भी छोटे मोटे से जो भी बर्तन होते हैं ना, आप अच्छे से क्लीन करके और इसमें रख सकते हो। सारे में ही आप देख सकते हो, सारे में नीचे जाली जाली है ना, तो सारा पानी इसमें से निकल जाएगा एक्स्ट्रा का। और यहाँ पे स्पून खड़े करने के लिए अक्सर क्या होता है ना, साइडों में से स्पून वगैरह निकल जाती हैं, कोई भी हम टोकरा यूज़ करते हैं तो, लेकिन इसमें स्पून के लिए ये दे रखा है साइड में अलग से, तो धो के आप और इसमें खड़ी कर सकते हो, इसका भी पानी नीचे निकल जाएगा। और ये वाली जो लाइन है ना, ये वाली इधर वाली, ये आपको मिल जाती है प्लेट्स खड़ी करने के लिए और इधर आप अपने बाकी के छोटे मोटे बर्तन रख सकते हो, जैसा कि आपको ऊपर पिक्चर में दिखाई दे रहा है। और सबसे बढ़िया बात ये है इसकी कि आपको है ना मतलब ये ऐसा नहीं है कि आपने अपनी स्लैब पे रख दिया तो पूरी स्लैब आपकी गीली हो गई। इसके नीचे आपको इस तरीके की ट्रे मिल जाती है, ये इस तरीके से आपको ये ट्रे इसके नीचे रखनी है और सारा का सारा एक्स्ट्रा पानी आएगा ट्रे में और ट्रे में से ये निकल जाएगा आपके सिंक की तरफ़। आप उसको ऐसे रख दोगे तो ऐसे सिंक में सारा पानी निकल जाएगा। आपकी किचन की स्लैब जो है साफ़ सुथरी आपकी किचन रहेगी, आपको बिल्कुल भी बार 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 पानी साफ़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और हाँ ये सारी चीज़ें मैंने ली हैं Bulbul शॉप से, उनका जो लिंक होगा और आप डायरेक्ट व्हाट्सएप पे जाके भी इनसे बातचीत कर सकते हो, ऑर्डर कर सकते हो, तो वो सारी चीज़ें मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों ही चीज़ों का लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से जाके चेक ज़रूर कर लेना, ठीक।
अच्छा आप बताना आज की शॉपिंग में से आपको कौन सा प्रोडक्ट जो है ना सबसे अच्छा लगा। मुझे तो जो है ना मेरा फेवरेट तो वो हुआ है जो स्टोरेज बॉक्स है ना, जिसमें अलग अलग पार्ट बना रखे हैं, मुझे वो बहुत पसंद आया। और अभी मैं आ चुकी हूँ यहाँ किचन में, और किचन में जो है ना काफ़ी दिन से, काफ़ी दिन से मतलब तीन चार दिन का कटा हुआ पपीता रखा था। और कटने के बाद ना फिर थोड़ा ये हो जाता है कि हाँ जल्दी ही खाना पड़ता है, लेकिन तीन चार दिन भी ज़्यादा ही हो गए हैं। और पता है जब आया था ना तो ये काफ़ी बड़ा था, तो खाते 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 ये ख़त्म ही नहीं हो रहा था, क्योंकि ज़्यादा तो कोई खाता नहीं है, मैं ही खाती हूँ पपीता तो। लेकिन अब मैं भी सोच रही हूँ कि बंद कर दूँ। और आप बताना मुझे, अब तो मैं छोड़ सकती हूँ ना, क्योंकि दो महीने का जो है ना होने वाला है छोटू, फिफ्टी डेज़ का हो चुका है। तो अब आप मुझे बताना कि अब कितने दिन और मुझे मतलब इस तरीके का पपीता या चीकू फ्रूट में लेना चाहिए, या फिर अब मैं चेंज भी कर सकती हूँ, ठीक है। जिन जिनको पता है वो ज़रूर बताना। और तो बस यहाँ पे अब ना ज़्यादा ही बचा हुआ था तो मैंने सोचा ये सारा का सारा ही काट लेती हूँ, एक बार कट जाएगा ना तो फिर खाया जाएगा। और जब मैं पूछती हूँ ना कि आप खाओगे आप खाओगे आप खाओगे, तो हर कोई मना ही कर देता है कि नहीं मैं नहीं खा रही, मैं नहीं खा रहा, ऐसे होता है। तो अभी खाने में है ना, जो रात के खाने में थोड़ा सा टाइम था तो मुझे लगा उससे पहले अपना ये काम निपटा देती हूँ। और सब्ज़ी जो है ना आज मुझे बनानी नहीं है, क्योंकि दिन में मैंने बनाई थी आलू मटर की सब्ज़ी, और निश्चय के पापा आज दिन में आने में लेट हो गए ड्यूटी से, तो ना निश्चय ने आज खाना खाया ना निश्चय के पापा ने खाना खाया। रोटी भी बनी रखी रह गई, क्योंकि ये मैंने आपको कई बार बताया कि गर्म रोटी खाना थोड़ा कम ही पसंद करते हैं, तो टाइम निकाल के जैसे भी बीच में टाइम मिलता है तो मैं रोटी सेक के रख देती हूँ। तो फिर वो रोटी भी रखी रह गई और सब्ज़ी तो रह ही गई। तो फिर इन्होंने कहा कि सब्ज़ी और रोटी मैं तो अपनी वही खा लूँगा, बस तू अपने लिए थोड़ी गर्म बना लियो और सब्ज़ी तो वही चल जाएगी, क्योंकि लिक्विड सब्ज़ी जिसमें तरी तरी सी होती है ना, उसके साथ मतलब अच्छा लगता है खा मतलब खाना खाना भी सही लगता है। सूखी सूखी सब्ज़ी से ना उतने से रोटी नहीं खाई पाती, क्योंकि वैसे तो मैं लस्सी ले लिया करती, अब लस्सी दही तो लेनी नहीं होती है और सर्दी भी बहुत ज़्यादा है।
कैसे आप सभी लोग आपका स्वागत था नई चैनल वाली वीडियो में।
अगर आपको वो वीडियो अच्छी लगी हो तो फिर लाइक और सब्सक्राइब कर देना।
तो आज की जो वीडियो है ना वो भाई एंड करने का टाइम आ चुका है। टाइम हो चुका है शाम के रात के साढ़े नौ बजे का। नौ नौ पंद्रह बताए थे तूने मुझे अभी है ना? हाँ नौ बीस के करीब का टाइम हो चुका है। बस नौ पंद्रह पे ना छुटकू का डायपर चेंज किया था इसलिए मैंने पाँच चार मिनट तो लग ही गए होंगे। अब हो रही है सोने की तैयारी तो छोटा तो जो है अभी नहीं सोने वाला अभी लाइट बंद कर दूँगी। जो छोटी वाली लाइट होती है ना वो ऑन करके छोड़ती हूँ। फिर धीरे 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 ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक इसको नींद आ जाती है। फिर आधे पौने घंटे में फिर उठ जाता है फिर <laughs> दूध वूध पी के डायपर वगैरह चेंज करा के फिर सो जाता है। फिर थोड़ी देर बाद फिर उठ जाता है पूरी रात बस ऐसे ही लगा रहता है। पूरी रात नींद नींदों में कभी इधर लिटा लेती हूँ कभी इधर लिटा लेती हूँ ऐसे कर करके पूरी रात निकल जाती है और बज जाते हैं सुबह के आठ। और आठ बजे के करीब फिर ये बोलना शुरू कर देता है फिर ये बिल्कुल ऐसे आँख खोल लेता है फिर नहीं सोता ये बिल्कुल भी। और रात भर तो मतलब पूरी रात चलता ही रहता है ऐसे कूं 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 चूहे की तरह करता ही रहेगा धीरे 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 धीरे। तो चलो फिर ये सारी चीज़ें तो अभी दो तीन महीने की और कहानी है अभी चलती ही रहेंगी। जब तक बच्चा मतलब अच्छे से जानने पहचानने नहीं लग जाता ना मेरे हिसाब से तब तक ये सब कुछ ऐसे चलता ही रहता है और ये हर माँ की कहानी होती है भाई मेरी कोई अलग नहीं है है ना? हर माँ ऐसे ही जो है अपने बच्चों को पालती है और ऐसे ही क्या इससे ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो सबके जीवन में होता है। बहुत बड़े बड़े दुखों और तकलीफ़ से भी कुछ माँ बाप जो है अपने बच्चों को पालते हैं। तो चलिए फिर आज इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ और कल मिलूँगी अपनी नेक्स्ट नई अच्छी सी वीडियो में। तो चलो फिर bye bye take care.
Bye bye take care. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना।
हाँ और निश्चय की आवाज़ की बजी पड़ी है बैंड। तो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना चैनल को, ठीक है?
बैंड बाजा।
मैं आपसे मिलूँगी अपनी नेक्स्ट नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।